दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं में सामान्य अध्ययन के अंतर्गत UP Special खंड से प्रश्न अवश्य ही पूछे जाते हैं। इसी को ध्यान में रखकर हम संपूर्ण UP Special को एक साथ प्रस्तुत कर रहे हैं, जो आगामी परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, समीक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी, सहायक वन संरक्षक तथा कंप्यूटर ऑपरेटर और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली विभिन्न परीक्षाओं जैसे Lower pcs, Junior Assistant तथा ग्राम विकास अधिकारी आदि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए ताकि परीक्षाओं में इन प्रश्नों को सही सही अटेम्प्ट कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो UPPSC उत्तर प्रदेश विशेष अध्ययन यानी UP Special. दोस्तों, सबसे पहले हम देखेंगे उत्तर प्रदेश की राजनीतिक और प्रशासनिक संरचना से संबंधित प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश कब रखा गया, यानी उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस या प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश कब रखा गया? तो ये है दोस्तों 24 जनवरी 1950। 24 जनवरी 1950 को प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश रखा गया, जबकि इसके पहले इसका नाम यूनाइटेड प्रोविंस या संयुक्त प्रांत था। और आपको एक प्रश्न और जानने की ज़रूरत है कि उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रदेश की राजधानी लखनऊ कब से बनी? तो दोस्तों, प्रदेश की राजधानी लखनऊ 1935 से पूर्णतः और 1921 से आंशिक रूप से लखनऊ है। तो लखनऊ प्रदेश की राजधानी 1921 से आंशिक रूप में, जबकि 1935 से पूर्ण रूप से लखनऊ है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का पुनर्गठन कब किया गया? तो तिथि याद रखिएगा 1 नवंबर 1956। 1 नवंबर 1956 को उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का विभाजन कब किया गया? तो ये है 9 नवंबर सन 2000। 9 नवंबर सन 2000 को 13 पहाड़ी जिलों को काटकर उत्तरांचल राज्य बनाया गया, जिसे बाद में उत्तराखंड नाम दिया गया। तो उत्तर प्रदेश का विभाजन 9 नवंबर 2000 को किया गया था, 13 उत्तरी पहाड़ी जिलों को काटकर। अगला प्रश्न है, प्रदेश की राजकीय भाषा कौन सी है? तो प्रदेश की राजकीय भाषा दोस्तों हिंदी है, जो कि वर्ष 1947 से है, और दूसरी राजकीय भाषा उर्दू उन्नीस से है। तो प्रदेश की राजकीय भाषा, दो राजकीय भाषाएं हैं, हिंदी और उर्दू। उर्दू को राजकीय भाषा का दर्जा वर्ष उन्नीस सौ नवासी से दिया गया है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो ये है सारस। और राजकीय पशु दोस्तों, तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु बारहसिंघा है। राजकीय वृक्ष अशोक है और राजकीय पुष्प जो है वो पलास या टेसू है। टेसू या पलास जिसका फूल लाल रंग का होता है वो उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है। और राजकीय पुष्प पलास या टेसू की घोषणा 4 जनवरी 2011 से हुई, यानी उत्तर प्रदेश के राजकीय पुष्प के रूप में पलास की घोषणा 4 जनवरी 1911 से हुई। उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल दोस्तों, तो राजकीय खेल हॉकी है। अगला प्रश्न है, प्रदेश का राजकीय चिन्ह एक वृत्त में दो मछली एक तीर धनुष। आप जानते हैं जो भारत, जो उत्तर प्रदेश सरकार के राजकीय चिन्ह के रूप में जो एक वृत्त में दो मछली और एक तीर धनुष का जो चिन्ह है ये कब स्वीकृत हुआ था? तो वर्ष 1938 में उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह स्वीकृत हुआ था, जिसमें एक वृत्त में दो मछली और एक तीर धनुष का चिन्ह है। अगला प्रश्न है, प्रदेश के विधानमंडल का स्वरूप कैसा है? तो उत्तर प्रदेश के विधानमंडल का स्वरूप द्विसदनात्मक है। द्विसदनात्मक यानी विधानसभा और दूसरा सदन विधान परिषद। तो एक सदन विधानसभा है और दूसरा सदन विधान परिषद है। तो उत्तर प्रदेश के विधानमंडल का स्वरूप द्विसदनात्मक है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश के विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या 403 है और एक मनोनीत सदस्य, निर्वाचित सदस्य 403 सदस्य हैं और एक मनोनीत सदस्य है। तो कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश के विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या 403 प्लस एक है, याद रखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में विधान परिषद सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? विधान परिषद सदस्यों की कुल संख्या 100 है। लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश में कितनी हैं? तो कुल लोकसभा सीटों की संख्या 80 है और प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या 31 है। 31 उत्तर प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में विधान परिषद का गठन कब किया गया? जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो विधानमंडल है वे वो द्विसदनात्मक है, तो विधान परिषद का गठन 1921 में किया गया था। यानी उत्तर प्रदेश में विधान परिषद का गठन वर्ष 1921 में किया गया था। राज्य विधानसभा का प्रथम गठन कब किया गया था? तो प्रदेश में प्रदेश की राज्य विधानसभा का प्रथम गठन वर्ष 1937 में किया गया था।
अगला प्रश्न है, राज्य में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है? तो ये है दोस्तों दस बार। दस बार उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा चुका है। पहली बार राष्ट्रपति शासन 25 फरवरी 1968 से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक था, लेकिन अब तक अगर जो कुल संख्या आपसे पूछी जाती है तो राज्य में अब तक 10 बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है। राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री दोस्तों, तो राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत रहे हैं, जिनका कार्यकाल 1 अप्रैल 1946 से 27 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री यानी चीफ मिनिस्टर, राज्य के प्रथम सीएम पंडित गोविंद बल्लभ पंत थे, जिनका कार्यकाल 1 अप्रैल 1946 से 27 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहा है। राज्य की प्रथम राज्यपाल कौन रही हैं, यानी उत्तर प्रदेश की प्रथम गवर्नर कौन रही हैं? श्रीमती सरोजनी नायडू। श्रीमती सरोजनी नायडू राज्य की प्रथम राज्यपाल रही हैं। और एक और देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, राज्य की द्वितीय महिला मुख्यमंत्री कौन है? तो राज्य की द्वितीय महिला मुख्यमंत्री सुश्री मायावती हैं, जो कि चार बार उत्तर प्रदेश के सीएम पद को सुशोभित कर चुकी हैं। पहली महिला मुख्यमंत्री, तो पहली महिला मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की श्रीमती सुचेता कृपलानी थी। वैसे श्रीमती सुचेता कृपलानी जो रही हैं वो भारत के किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री रही हैं। तो दूसरी महिला मुख्यमंत्री सुश्री मायावती और उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी रही हैं। प्रथम विधान परिषद सभापति कौन थे? उत्तर प्रदेश के प्रथम विधान परिषद सभापति दोस्तों श्री चंद्रभाल थे। और एक प्रश्न और देखिए, उत्तर प्रदेश के प्रशासनिक जो वितरण है उसके दृष्टि से प्रदेश में जिले और मंडल कितने हैं? तो उत्तर प्रदेश में वर्तमान में कुल पचहत्तर जिले और अट्ठारह मंडल हैं, यानी उत्तर प्रदेश में जिले और मंडल की संख्या क्रमशः पचहत्तर और अट्ठारह है। अगला प्रश्न है, इलाहाबाद उच्च न्यायालय, हाई कोर्ट ऑफ इलाहाबाद, तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना 17 मार्च अठारह को हुई थी। 17 मार्च अठारह सौ छाछठ इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश लोकायुक्त एवं उप लोकायुक्त अधिनियम के तहत प्रथम लोकायुक्त किसे नियुक्त किया गया था? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश लोकायुक्त एवं उप लोकायुक्त अधिनियम 1975 के तहत प्रथम लोकायुक्त न्यायमूर्ति विश्वम्भर दयाल को नियुक्त किया गया था, जिन्हें 14 सितंबर 1977 से इन्होंने पदभार ग्रहण किया था। तो प्रथम लोकायुक्त उत्तर प्रदेश के न्यायमूर्ति विश्वम्भर दयाल रहे थे। अगला प्रश्न है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त कौन हैं? न्यायमूर्ति संजय मिश्र उत्तर प्रदेश के वर्तमान में लोकायुक्त हैं और ये क्रम से सातवें लोकायुक्त हैं। अगला प्रश्न है, पंचायत चुनाव लड़ने के लिए निर्धारित आयु कितनी है? तो पंचायत चुनाव में जो पद है पंचायत चुनाव में प्रधान पद के लिए लड़ने के लिए निर्धारित आयु 21 वर्ष है। अगला प्रश्न है, राज्य के पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित जो रिजर्व सीटों की संख्या है वो कितनी है? तो कुल सीटों का एक तिहाई। राज्य के पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित हैं। नगर निगम अध्यक्ष यानी मेयर का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? नगर निगम अध्यक्ष जिसे मेयर कहा जाता है दोस्तों, इसका निर्वाचन कैसे होता है? तो नगर की जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नगर निगम अध्यक्ष या मेयर का निर्वाचन होता है। उत्तर प्रदेश में महिला मुख्यमंत्रियों की संख्या अब तक कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में अब तक दो महिला मुख्यमंत्री कार्य कर चुकी हैं, जिनमें पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी रही हैं और दूसरी सुश्री मायावती। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन। राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष रहे थे। अगला प्रश्न है, राज्य मानवाधिकार गठन, राज्य मानवाधिकार का गठन कब किया गया? सात अक्टूबर सन 2002। सात अक्टूबर 2002 को राज्य मानवाधिकार परिषद का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया? तो ये है 14 सितंबर 2005। 14 सितंबर 2005 को राज्य सूचना आयोग का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य प्रशासन का शीर्षस्थ अधिकारी या राज्य प्रशासन की धुरी किसे माना जाता है? तो राज्य प्रशासन की जो धुरी है या इसका शीर्षस्थ अधिकारी मुख्य सचिव यानी चीफ सेक्रेटरी को माना जाता है। ये सबसे सीनियर आईएएस अधिकारी होता है जिसे मुख्य सचिव नियुक्त किया जाता है। तो राज्य प्रशासन का शीर्षस्थ अधिकारी या राज्य प्रशासन की धुरी चीफ सेक्रेटरी को माना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुख्यालय से भिन्न नाम वाले जिले, मुख्यालय से भिन्न नाम वाले जिले कौन हैं? तो ये है अमेठी। अमेठी का मुख्यालय दोस्तों गौरीगंज में है। कौशाम्बी, कौशाम्बी जनपद का मुख्यालय मंझनपुर है। कुशीनगर का मुख्यालय पडरौना है। सोनभद्र राबर्ट्सगंज, जालौन का जिला मुख्यालय उरई है। संभल जिले का मुख्यालय पवासा है और संत कबीर नगर का खलीलाबाद, गौतम बुद्ध नगर का मुख्यालय नोएडा, अंबेडकर नगर का अकबरपुर और सिद्धार्थ नगर का नौगढ़ है। इसी प्रकार फर्रुखाबाद का जिला मुख्यालय फतेहगढ़ है और कानपुर देहात का अकबरपुर माती। याद रखिएगा, अंबेडकर नगर का जो जिला मुख्यालय है वो अकबरपुर है, जबकि कानपुर देहात का अकबरपुर माती है।
अगला प्रश्न है, प्रदेश में नगर निगमों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में कुल नगर निगमों की संख्या सत्रह है। शाहजहांपुर जो है वो सत्रहवां नगर निगम बनाया गया, जबकि सोलहवां नगर निगम मथुरा और पंद्रहवां अयोध्या को घोषित किया गया था। तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल नगर निगमों की संख्या सत्रह है, सत्रहवां नगर निगम शाहजहांपुर है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2017 में निर्वाचित महिला सदस्यों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2017 में कुल सैंतालीस महिला विधानसभा सदस्य निर्वाचित हुई हैं, जबकि अकेले बीजेपी से 36 महिला एमएलए निर्वाचित हुई हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कब किया गया? 9 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे। याद रखिएगा, तिथि याद रखिएगा, 9 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों राज्यों के सीएम पद को सुशोभित करने वाले नेता कौन रहे हैं? तो उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री पद पर चयनित या नियुक्त होने वाले नेता नारायण दत्त तिवारी, एन डी तिवारी रहे हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम विधानसभा सीटों वाले जिले कौन से हैं? आप सभी जानते हैं उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला प्रयागराज है, जबकि सबसे कम विधानसभा सीटों वाले जिले हैं चित्रकूट, महोबा और श्रावस्ती। चित्रकूट, महोबा, श्रावस्ती याद रखिएगा, सी एम एस, चित्रकूट, महोबा, श्रावस्ती, यहाँ पर मात्र दो दो विधानसभा सीटें हैं। अगला प्रश्न है, एनसीआर में शामिल उत्तर प्रदेश के कुल जिलों की संख्या कितनी है? एनसीआर यानी नेशनल कैपिटल रीजन या राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के कुल आठ जिले शामिल हैं, जिनमें मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर और सबसे अंत में जो शामिल हुआ है जिला वो है शामली। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में उत्तर प्रदेश के कुल आठ जिले शामिल हैं। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश की मृदा, कृषि एवं पशुपालन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली मृदा कौन सी है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो ये है जलोढ़ मृदा। जलोढ़ मृदा उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। तीन प्रश्न क्रम से देखते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रदेश में कुल कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों की संख्या कितनी है? कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र यानी एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स। प्रदेश में कुल एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स की संख्या या कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों की संख्या 20 है। प्रदेश में कुल कृषि जलवायु क्षेत्र यानी एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स की संख्या कितनी है? तो ये है 9।
उत्तर प्रदेश में कुल नौ कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। एक महत्वपूर्ण प्रश्न मृदा समूह से संबंधित, तो प्रदेश में कुल मृदा समूह कौन कितने हैं? तो ये हैं आठ। आठ मृदा समूह उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। तो कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र उत्तर प्रदेश में जो एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स हैं वो बीस हैं। कृषि जलवायु क्षेत्र एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स ये नौ हैं और मृदा समूह यानी सॉयल ग्रुप्स जो हैं वो आठ हैं। अब आइए देखते हैं अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश अधिकतम जोत सीमा आरोपण अधिनियम या सीलिंग कानून कब लागू हुआ था? वर्ष 1960 में। 1960 में अधिकतम जोत सीमा आरोपण अधिनियम या सीलिंग कानून लागू हुआ था। अगला प्रश्न है, प्रदेश में शुष्क कृषि क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा क्षेत्र शामिल है? तो उत्तर प्रदेश में दोस्तों शुष्क कृषि बुंदेलखंड क्षेत्र में की जाती है, क्योंकि यहाँ पे वर्षा बहुत ही कम मात्रा में होती है, इसलिए यहाँ पर अधिकतर ऐसे फसलों की कृषि की जाती है जिनमें कम सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। तो इसलिए प्रदेश में शुष्क कृषि क्षेत्र जो है वो बुंदेलखंड क्षेत्र है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में कुल बोए गए क्षेत्रफल पर नलकूपों के बाद सिंचाई का स्रोत कौन सा है? तो सबसे अधिक क्षेत्रफल नलकूपों द्वारा सिंचाई हो जा होती है, उसके बाद दूसरे स्थान पर नहरों का क्रम आता है। तो प्रदेश में कुल बोए गए क्षेत्रफल पर पहले स्थान पर नलकूपों द्वारा सिंचाई होती है और दूसरे स्थान पर नहरें आती हैं सिंचाई के स्रोत के रूप में। अगला प्रश्न है, प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई जाने वाली फसल कौन सी है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्र पर गेहूं की फसल बोई जाती है। इसके अलावा राज्य की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नकदी फसल या कैश क्रॉप कौन सी है? तो राज्य की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नकदी फसल गन्ना है। गोकुल पुरस्कार योजना का संबंध किससे है दोस्तों? गोकुल पुरस्कार योजना नाम से स्पष्ट है आपको, गोकुल पुरस्कार योजना का संबंध दुग्ध उत्पादन से है। अमरूद के लिए प्रयोग और प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है? दोस्तों अमरूद अमरूद के लिए प्रयोग और प्रशिक्षण केंद्र प्रयागराज में स्थित है। जैसा कि आप जानते हैं कि जो निर्यात योग्य अमरूद है उसकी सर्वाधिक खेती प्रयागराज और कौशाम्बी जनपदों में की जाती है और इसीलिए अमरूद के लिए प्रयोग और प्रशिक्षण केंद्र प्रयागराज में स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है, किसानों को खेती से संबंधित समस्याओं के निदान और उनकी सहायता के लिए किसान मित्र योजना कब प्रारंभ की गई? 18 जून वर्ष 2001। 18 जून 2001 से किसान मित्र योजना का प्रारंभ किया गया था।
अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश जो है अपना खाद्यान्न, गेहूं, गन्ना, आम, दूध, मेंथा, इन सब के उत्पादन में देश में कौन सा स्थान रखता है? तो उत्तर प्रदेश कुल खाद्यान्न, गेहूं, गन्ना, आम, दूध और मेंथा ऑयल के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति कब घोषित की गई? वर्ष 2012। 2012 में दोस्तों Uttar Pradesh food processing industry policy घोषित की गई थी। अगला प्रश्न है, प्रदेश में फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है लखनऊ में फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान। अगला प्रश्न है दोस्तों, फलों की प्रजातियां हैं, या ध्यान दीजिएगा, सफेदा, करेला, सरदार, ललित सुरखा, ये महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं फलों की। सफेदा, करेला, सरदार और ललित सुरखा ये अमरूद की प्रजातियां हैं। अगला प्रश्न है, मालभोग, चीनी चंपा, अल्फान, अधेश्वर और दूध सागर किस फल की प्रजातियां हैं? तो ये है केला। केला की महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं मालभोग, चीनी चंपा, अल्फान, अधेश्वर और दूध सागर। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, fragrance and flavour development centre कहाँ पर स्थित है? तो ये fragrance and flavour development centre ये मेंथा ऑयल या पिपरमेंट ऑयल जिनका उत्पादन सर्वाधिक मात्रा में बाराबंकी और अंबेडकर नगर जनपदों में होता है, उसकी शुद्धता की जांच के लिए ये fragrance and flavour development centre की स्थापना की गई है और ये कन्नौज में स्थित है। अगला प्रश्न है, पशु जैविक औषधि संस्थान कहाँ पर स्थित है? पशु जैविक औषधि संस्थान लखनऊ में स्थित है। पशु टीकों का निर्माण पशु जैविक औषधि संस्थान द्वारा किया जाता है और ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश की कृषि उत्पादकता सर्वाधिक किस क्षेत्र में है? तो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादकता सर्वाधिक है दोस्तों, क्योंकि वहाँ पर सिंचाई की व्यवस्था है और उन्नत कृषि तकनीकों का प्रयोग किया जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि जो अपना हरित क्रांति रहा या ग्रीन रिवोल्यूशन, उससे भी सर्वाधिक लाभ पश्चिमी क्षेत्र को हुआ है। तो उत्तर प्रदेश की कृषि उत्पादकता सर्वाधिक पश्चिमी क्षेत्र की है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किन्हें कहा जाता है? ऐसे किसानों को जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है, उन्हें सीमांत कृषक कहा जाता है। तो सीमांत कृषक वे हैं जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है। सीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? सीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान प्रयागराज में स्थित है। उत्तर प्रदेश गौ सेवा आयोग की स्थापना कब की गई? वर्ष 1999 में उत्तर प्रदेश गौ सेवा आयोग की स्थापना की गई। और उत्तर प्रदेश राज्य दुग्ध परिषद, उत्तर प्रदेश राज्य दुग्ध परिषद की स्थापना वर्ष 1976 में की गई थी।
अगला प्रश्न है, जलीय अपरदन से प्रभावित उत्तर प्रदेश का प्रमुख क्षेत्र कौन है? तो तराई क्षेत्र जो है दोस्तों, ये जलीय अपरदन से प्रभावित उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है। और प्रदेश के जोत धारकों को उनकी जोतों की जानकारी देने के उद्देश्य से किसान बही योजना कब प्रारंभ की गई? किसान बही योजना उत्तर प्रदेश के सभी जोत धारकों को उनकी जोतों की जानकारी देने के उद्देश्य से किसान बही योजना उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ की गई थी। अगला प्रश्न है, राज्य में संतरे की पैदावार वाला जिला कौन सा है? तो ये है दोस्तों सहारनपुर। सहारनपुर में संतरे की पैदावार होती है, जबकि लीची उत्पादन में भी सहारनपुर प्रमुख स्थान रखता है उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है, किसानों को कृषि ऋण के लिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ कब किया गया? वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार। उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार से किसानों को कृषि ऋण देने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ किया गया था। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश परिवहन, अर्थव्यवस्था, उद्योग और प्रमुख योजनाओं से संबंधित परीक्षाओं की दृष्टि से अति संभावित और महत्वपूर्ण प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य राजमार्ग प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश राज्य राजमार्ग प्राधिकरण की स्थापना वर्ष 2004 में की गई थी। प्रदेश का सबसे लंबा यानी प्रदेश से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ये है दोस्तों एन एच टू यानी नेशनल हाईवे टू, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो, जिसे कि जीटी रोड या ग्रांड ट्रंक रोड भी कहा जाता है। ये प्रदेश से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। देश में कुल सड़क संजाल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो देश में सड़कों के नेटवर्क के मामले में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है, जबकि इस मामले में यानी रोड नेटवर्क के मामले में देश में महाराष्ट्र प्रथम स्थान पर आता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य का प्रथम एक्सप्रेसवे कौन सा है? तो ये ग्रेटर नोएडा और नोएडा के बीच जो एक्सप्रेसवे बना है वो उत्तर प्रदेश राज्य का प्रथम एक्सप्रेसवे है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण द्वारा निर्मित उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम कॉरिडोर एक दूसरे को कहाँ काटते हैं? तो ये जो पूरे देश को पूरब पश्चिम और उत्तर दक्षिण से मिलाने वाला जो पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण कॉरिडोर है वो झांसी में एक दूसरे को काटते हैं। यानी इनका जो क्रॉसिंग पॉइंट है पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण कॉरिडोर का जो क्रॉसिंग पॉइंट है या क्रॉसिंग है वो झांसी में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यमुना एक्सप्रेसवे जो कि ग्रेटर नोएडा से आगरा तक है, इसकी लंबाई एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच किलोमीटर है। ये प्रदेश के कितने जिलों से होकर गुजरता है? यमुना एक्सप्रेसवे यानी ग्रेटर नोएडा से आगरा तक एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच किलोमीटर का जो एक्सप्रेसवे है बहुत महत्वपूर्ण, ये प्रदेश के कुल चार जिलों से होकर गुजरता है, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा और आगरा।
अगला प्रश्न है, लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे जिसकी लंबाई 302 किलोमीटर है, ये देश का प्रथम ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे है जो कितने जिलों से होकर गुजरता है? तो ये है 10 जिलों से होकर गुजरता है लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे, जो कि 302 किलोमीटर लंबा है। ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे का मतलब ये कि इसका निर्माण जो है वो प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के माध्यम से किया जा रहा है, यानी इसका निर्माण जो है वो प्राइवेट संस्था करेगी और बाद में इसे सरकार द्वारा अपने अंडर में ले लिया जाएगा। अगला प्रश्न है, लखनऊ से बलिया तक जो निर्माणाधीन पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है इसकी लंबाई कुल कितनी है? तो लखनऊ से बलिया तक निर्माणाधीन पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की लंबाई कुल 348.1 किलोमीटर है और यह 10 जिलों से होकर गुजरता है। अगला प्रश्न है, बौद्ध परिक्रमा एक्सप्रेसवे यानी बौद्ध स्थलों की यात्रा करने हेतु आरंभ की गई बौद्ध परिक्रमा एक्सप्रेसवे, इससे जुड़े प्रदेश के कौन-कौन से जिले हैं? तो बौद्ध परिक्रमा एक्सप्रेस से प्रदेश के जो जिले हैं वो हैं कौशाम्बी, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर और लखनऊ। इसके अलावा गया, राजगीर, वैशाली और पटना, ये सभी जो हैं वो बौद्ध परिक्रमा एक्सप्रेस से जुड़े हैं। ये कुल मिलाकर जो बुद्ध, महात्मा बुद्ध से संबंधित स्थल हैं उनकी यात्रा करने हेतु आरंभ की गई है। अगला प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण, लखनऊ प्लान का संबंध किससे है दोस्तों? तो लखनऊ प्लान सड़कों के विकास संबंधी 20 वर्षीय प्लान से संबंधित है, जिसका प्रारंभ 1985 में किया गया था। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? मार्च अठारह सौ उनसठ में प्रयागराज और कानपुर के बीच उत्तर प्रदेश की प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में रेलवे जोन के कितने मुख्यालय स्थित हैं? तो दो मुख्यालय रेलवे जोन के स्थित हैं प्रदेश में। पहला है पूर्वोत्तर रेलवे, जिसका मुख्यालय गोरखपुर में है, और दूसरा उत्तर मध्य रेलवे, इसका मुख्यालय प्रयागराज में है। तो प्रदेश में रेलवे जोन के दो मुख्यालय हैं, पूर्वोत्तर रेलवे यानी नॉर्थ ईस्ट रेलवे, इसका मुख्यालय गोरखपुर में है, और उत्तर मध्य रेलवे यानी एनसीआर, ये इसका मुख्यालय प्रयागराज में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे का सबसे लंबा प्लेटफार्म कौन सा है? भारतीय रेलवे का सबसे लंबा प्लेटफार्म ये है गोरखपुर जंक्शन पर प्लेटफार्म संख्या एक, जिसकी लंबाई एक हज़ार तीन सौ पचपन दशमलव चार शून्य मीटर है, यानी एक किलोमीटर तीन सौ पचपन मीटर, एक किलोमीटर तीन सौ पचपन मीटर यानी डेढ़ किलोमीटर के लगभग है। ये भारतीय रेलवे का सबसे लंबा प्लेटफार्म है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, डीजल इंजन निर्माण के लिए डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ पर है? तो ये मड़ुआडीह वाराणसी में है डीजल लोकोमोटिव वर्क्स। उत्तर प्रदेश में रेलवे संग्रहालय कहाँ स्थित है? ये वाराणसी में स्थित है। उत्तर प्रदेश में रेलवे संग्रहालय वाराणसी में स्थित है। उत्तर प्रदेश रेलवे सुरक्षा आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो ये लखनऊ में स्थित है। अब आइए देखते हैं प्रदेश के प्रमुख हवाई अड्डे। प्रदेश के प्रमुख हवाई अड्डे तो दोस्तों चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमौसी, ये लखनऊ में स्थित है। लाल बहादुर शास्त्री बाबतपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी में, खेरिया हवाई अड्डा आगरा में है, बमरौली हवाई अड्डा प्रयागराज में, चकेरी हवाई अड्डा कानपुर, फुर्सतगंज हवाई अड्डा रायबरेली, हिंडन हवाई अड्डा या हिंडन एयरपोर्ट गाजियाबाद में, डॉक्टर अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मेरठ में और सरसावा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सहारनपुर में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है? Civil aviation training centre, civil aviation training centre ये बमरौली प्रयागराज में स्थित है। National parachute training college, national parachute training college ये आगरा में स्थित है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड्डयन अकादमी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड्डयन अकादमी दोस्तों फुर्सतगंज रायबरेली में स्थित है। और देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग कौन सा है? देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग कौन सा है? तो ये गंगा नदी में प्रयाग से लेकर हल्दिया तक, प्रयागराज से लेकर हल्दिया तक नेशनल वाटरवे संख्या वन यानी राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक, जिसकी लंबाई 1620 किलोमीटर है। ये देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है। अगला प्रश्न है, दिल्ली से कोलकाता, दिल्ली से कोलकाता तक एन एच टू में कौन सा शहर नहीं जुड़ा है? तो एन एच टू यानी जिसे ग्रांड ट्रंक रोड या जी टी रोड कहा जाता है, उससे लखनऊ शहर अपना नहीं जुड़ा है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ये है एन एच सेवन यानी राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सेवन, जो कि वाराणसी से कन्याकुमारी तक जाता है। ये उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। अगला प्रश्न है, देश के तीसरे रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की गई है? लालगंज रायबरेली में। और एशिया एवं भारत का सबसे बड़ा बिजली लोकोशेड कहाँ पर स्थित है? तो रेलवे में एशिया एवं भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक लोकोशेड दोस्तों मुगल सराय में स्थित है।
अब आइए देखते हैं प्रति व्यक्ति आय की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों का घटता हुआ क्रम देखते हैं। तो प्रति व्यक्ति आय की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों का जो घटता हुआ क्रम है उसमें सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय पश्चिमी क्षेत्र की है, उसके बाद बुंदेलखंड क्षेत्र, फिर केंद्रीय क्षेत्र और सबसे कम जो प्रति व्यक्ति आय है वो पूर्वी क्षेत्र की है। तो प्रति व्यक्ति आय की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के जो क्षेत्रों का घटता हुआ क्रम है उसका क्रम है पश्चिमी क्षेत्र, बुंदेलखंड, केंद्रीय क्षेत्र और पूर्वी क्षेत्र। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक और सबसे कम विकसित क्षेत्र कौन से हैं? तो ये है सबसे अधिक विकसित क्षेत्र पश्चिमी है और सबसे कम विकसित क्षेत्र पूर्वी है। पश्चिमी क्षेत्र का विकसित होने का जो कारण है कि वहाँ पे कृषि भी उन्नत है और उद्योगों का विकास भी हुआ है, जबकि पूर्वी क्षेत्र केवल कृषि आधारित है और यहाँ पर उद्योगों का बहुत ही कम विकास हो पाया है। अगला प्रश्न है औद्योगिक विकास की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों प्रति व्यक्ति आय की दृष्टि से जो है और औद्योगिक विकास की दृष्टि से दोनों से ही उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र पश्चिमी क्षेत्र है। अगला प्रश्न है औद्योगिक विकास को गति देने के लिए उद्योग बंधु का गठन कब किया गया था? तो उद्योग बंधु का गठन वर्ष 1981 में किया गया था। अब आइए देखते हैं प्रमुख उद्योग और उनसे संबंधित महत्वपूर्ण स्थल। तो पीतल के पात्र या पीतल के बर्तनों के लिए मुरादाबाद प्रसिद्ध है, कैंची के लिए मेरठ, कत्था उत्पादन के लिए बरेली दोस्तों, टेराकोटा यानी पके मिट्टी के पके बर्तनों के लिए गोरखपुर, बेंत उद्योग बरेली, लकड़ी की नक्काशी सहारनपुर, खेल के सामानों के लिए मेरठ, सीमेंट के लिए दादरी और चुर्क तथा कागज उद्योग के लिए सहारनपुर और मुजफ्फरनगर, दिया सलाई उद्योग बरेली और चमड़ा जो है वो आगरा और कानपुर में मुख्य रूप से यहाँ पर का चमड़े का कार्य का किया जाता है। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास प्राधिकरण इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी कौन-कौन से हैं और उनके गठन का वर्ष हम देखेंगे। तो दोस्तों पहला है नोएडा। नोएडा यानी नवीन ओखला इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी, इसकी स्थापना 1976 में की गई थी। बीडा भदोही औद्योगिक विकास प्राधिकरण, इसकी स्थापना 1981 में की गई थी। GIDA Gorakhpur industrial development authority, तो ये गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण की स्थापना वर्ष 1988 में की गई थी। सीडा की स्थापना, सीडा यानी सतहरिया औद्योगिक विकास प्राधिकरण जो कि जौनपुर में है, इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ नवासी में की गई थी।
ग्रेटर नोएडा यानी बृहद नवीन ओखला इंडस्ट्रियल अथॉरिटी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। और ईडा एक है दोस्तों, यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ये 2001 में, और लीडा लखनऊ औद्योगिक विकास प्राधिकरण, इसकी स्थापना वर्ष 2005 में की गई थी। तो ये थे उत्तर प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक विकास प्राधिकरण और उनके स्थापना वर्ष। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो ये है वर्ष 1960। 1960 में उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना की गई थी। उत्तर प्रदेश में सॉफ्टवेयर और बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा है? ये है नोएडा। नोएडा उत्तर प्रदेश में सॉफ्टवेयर और बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग का सबसे बड़ा केंद्र है। अब आइए देखते हैं दोस्तों, क्लस्टर विकास योजना 2006 के अंतर्गत प्रदेश में जो प्रमुख क्लस्टर विकसित किए गए हैं वो कौन से हैं? तो carpet cluster Bhadohi, glass beads Varanasi, कालीन क्लस्टर मिर्जापुर, पाटरी क्लस्टर खुर्जा और बुलंदशहर तथा लेजर लेदर या चमड़ा क्लस्टर जो है वो चौरी चौरा गोरखपुर में। तो ये क्लस्टर विकास योजना 2006 के अंतर्गत जो विभिन्न क्लस्टर विकसित किए गए हैं उनमें मुख्य रूप से कारपेट क्लस्टर भदोही में, ग्लास बीड्स वाराणसी, कालीन क्लस्टर मिर्जापुर, पाटरी क्लस्टर खुर्जा बुलंदशहर और लेदर क्लस्टर चौरी चौरा गोरखपुर में विकसित किया गया है। अब देखते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज और ऊर्जा संसाधन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो प्रश्न है, खनिज संपदा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश किस श्रेणी में आता है? खनिज संपदा की दृष्टि से दोस्तों उत्तर प्रदेश निम्न मध्यम श्रेणी वाला राज्य है, जहां पर देश के कुल खनिज उत्पादन का केवल दो प्रतिशत खनिज उत्पादन किया जाता है। तो खनिज संपदा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश निम्न मध्यम श्रेणी वाला राज्य है। और एक महत्वपूर्ण बात ये कि यहाँ पर अधिक मूल्यवान खनिज नहीं पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना कब की गई? वर्ष 1974 में। खनिज, खनिजों के विकास, संवर्धन और प्रोत्साहन के लिए उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना 1974 में की गई थी। और उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति कब घोषित की गई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में। उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में घोषित की गई थी और खनिज को, खनिज विकास को उद्योग का दर्जा भी उन्नीस सौ अंठानवे में दिया गया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर के भंडारण और उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो ये है दूसरा स्थान, बलुआ पत्थर और चूना पत्थर के भंडारण और उत्पादन की दृष्टि से। अगला प्रश्न है, कोयला भंडार की दृष्टि से प्रदेश का आठवां स्थान है। प्रदेश में कोयला कहाँ पाया जाता है? तो दोस्तों, प्रदेश में जो कोयला है वो मुख्य रूप से सिंगरौली, सोनभद्र में पाया जाता है, जबकि कोयला भंडार की दृष्टि से प्रदेश का देश में आठवां स्थान है। अगला प्रश्न है, सिलिका सैंड या कांच बालू उत्पादन में देश में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? सिलिका सैंड उत्पादन में उत्तर प्रदेश का द्वितीय स्थान है, जबकि आंध्र प्रदेश प्रथम स्थान पर आता है। महत्वपूर्ण है, कांच के निर्माण के लिए जो कांच बालू है सिलिका सैंड, वो मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश में कहाँ उत्पादित किया जाता है? तो सिलिका सैंड मुख्य रूप से प्रयागराज, बांदा, चित्रकूट, चंदौली और झांसी जिलों में पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि सिलिका सैंड मुख्यतः प्रदेश की किन नदियों से प्राप्त होता है? तो ये हैं गंगा और यमुना। गंगा और यमुना नदियों से मुख्य रूप से सिलिका सैंड निकाला जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रमुख खनिज और उनके उत्पादन क्षेत्र से संबंध है। तो ये देखिए, चूना पत्थर, चीन चूना पत्थर जो है वो मिर्जापुर और सोनभद्र के कजरहाट क्षेत्र से उत्पादित किया जाता है। बॉक्साइट का उत्पादन बांदा, चंदौली से होता है और हिंडाल्को जो है रेणुकूट में हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कंपनी, ये रेणुकूट में स्थित है, जो बॉक्साइट से एल्यूमिनियम निष्कर्षण का कार्य करती है। डोलोमाइट खनिज ये मिर्जापुर, सोनभद्र और बांदा से उत्पादन होता है इसका। हीरा बांदा एवं मिर्जापुर में पाया जाता है। ग्रेफाइट दोस्तों, ग्रेफाइट का उत्पादन हमीरपुर और मिर्जापुर के चुनार से होता है। यूरेनियम थोड़ी बहुत मात्रा में ललितपुर जिले में पाया जाता है। जिप्सम खनिज जो है वो झांसी और हमीरपुर में तथा तांबा जो है वो ललितपुर के सोनराई क्षेत्र में पाया जाता है। सैंडस्टोन मिर्जापुर और सोनभद्र में, फायर क्ले ये मिर्जापुर में इसका उत्पादन होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तर प्रदेश की नई ऊर्जा नीति कब घोषित की गई थी? तो उत्तर प्रदेश की नई ऊर्जा नीति 2003 में घोषित की गई थी। राज्य के कुल विद्युत उत्पादन में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो राज्य के कुल विद्युत उत्पादन में सर्वाधिक योगदान तापीय विद्युत या थर्मल पावर का है और ये सर्वाधिक मात्रा में उत्तर प्रदेश में तापीय विद्युत का उत्पादन होता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य की सबसे पुरानी तापीय परियोजना कौन है? तो ये है हरदुआगंज तापी परियोजना, जो 1942 में रूस के सहयोग से स्थापित की गई थी। राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो दोस्तों राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना रिहंद जल विद्युत परियोजना है, जो कि सोनभद्र के पीपरी नामक स्थान पर रिहंद नदी पर स्थित है। अब आइए देखते हैं कुछ प्रमुख विद्युत परियोजनाएं। परीक्षा ताप विद्युत परियोजना झांसी में स्थित है, अनपरा ताप विद्युत परियोजना सोनभद्र जनपद में है और पनकी विस्तार ताप विद्युत परियोजना कानपुर में स्थित है। राज्य में स्थापित एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ पर है? तो राज्य में दोस्तों एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र नरौरा बुलंदशहर में स्थित है, जिसके प्रथम इकाई का संचालन 1991 और द्वितीय इकाई का संचालन उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। और ये नरौरा में जो परमाणु विद्युत केंद्र स्थित है ये भारी जल आधारित परमाणु संयंत्र है। तो प्रश्न ये था कि राज्य में स्थापित एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र ये आपके नरौरा बुलंदशहर में स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में एनटीपीसी के गैस आधारित संयंत्र कितने हैं? अन्य सभी संयंत्र जो हैं वो कोयले आधारित ताप विद्युत संयंत्र हैं, लेकिन एनटीपीसी यानी नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, इसके जो गैस आधारित संयंत्र तीन हैं, औरैया, आंवला और दादरी। औरैया, आंवला और दादरी ये एनटीपीसी के गैस आधारित संयंत्र हैं, न कि कोयला आधारित। अगला प्रश्न है, माता टीला जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो ये बेतवा नदी झांसी में है। सर्वाधिक जल विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थापित किए गए हैं? ऊपरी गंगा नहर में दोस्तों, ऊपरी गंगा नहर से सर्वाधिक जल विद्युत केंद्र स्थापित किए गए हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में नवीकरणीय ऊर्जा के महत्व को दृष्टिगत रखते हुए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान नेडा की स्थापना कब की गई? तो वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान नेडा की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। अब आइए देखते हैं निजी क्षेत्र की प्रमुख विद्युत इकाइयाँ कौन सी हैं। रोजा ताप विद्युत परियोजना ये शाहजहांपुर में है, इसका स्वामित्व रिलायंस के पास है। बारा संगम ताप विद्युत परियोजना प्रयागराज में है, जेपी ग्रुप के स्वामित्व में है। और ललितपुर ताप विद्युत परियोजना ललितपुर में है, जो कि बजाज ग्रुप के स्वामित्व में है। तो रोजा ताप विद्युत परियोजना शाहजहांपुर में रिलायंस की है, बारा संगम ताप विद्युत परियोजना प्रयागराज में जेपी समूह की है और ललितपुर ताप विद्युत परियोजना ललितपुर में है, जो कि बजाज ग्रुप के स्वामित्व में है।
अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार के सहयोग से प्रदेश के सोलर सिटी के रूप में विकसित किए जाने वाले जिले कौन से हैं? सोलर सिटी यानी सौर ऊर्जा के महत्व को देखते हुए सोलर सिटी के रूप में कुछ जिलों को विकसित किया जा रहा है। तो केंद्र सरकार के सहयोग से प्रदेश में सोलर सिटी के रूप में विकसित किए जाने वाले तीन जिले हैं, आगरा, मुरादाबाद और प्रयागराज। आगरा, मुरादाबाद और प्रयागराज को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। शीतला ताप, शीतला जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो ये दोस्तों झांसी में स्थित है। और वह गांव जिसका अपना सोलर पावर प्लांट है वो है रामपुरा गांव, झांसी में स्थित है, जिसका अपना सोलर पावर प्लांट है और इसकी उत्पादन क्षमता आठ दशमलव सात किलोवाट है। अगला प्रश्न है, ओबरा जल विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ओबरा जल विद्युत केंद्र रिहंद नदी पर ओबरा नामक स्थान में सोनभद्र जनपद में स्थित है। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख ऐतिहासिक, धार्मिक स्थल और पर्यटन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब की गई? तो उत्तर प्रदेश में पर्यटन के विकास और उसके महत्व को प्रदर्शित करने के लिए पर्यटन विकास निगम की स्थापना वर्ष 1974 में की गई थी। पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब दिया गया? तो प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का दर्जा वर्ष उन्नीस में दिया गया था। एक महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए, प्रदेश में हेरिटेज आर्क के रूप में विकसित किया जा रहा सर्किट कौन सा है? हेरिटेज आर्क यानी तीन जिलों को या तीन स्थानों को मिलाकर प्रदेश में हेरिटेज आर्क के रूप में विकसित किया जा रहा है, तो वो कौन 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 से जिले इसमें शामिल हैं? तो वो है आगरा, लखनऊ और वाराणसी। आगरा, लखनऊ और वाराणसी को हेरिटेज आर्क के रूप में विकसित किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में शामिल उत्तर प्रदेश के प्रमुख स्मारक कौन से हैं दोस्तों? तो तीन स्मारक हैं जो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में स्थित हैं, जिन्हें कि यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। ये है ताजमहल, आगरा किला और फतेहपुर सीकरी। ताजमहल, आगरा किला और फतेहपुर सीकरी यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में शामिल हैं। विदेशी पर्यटकों के लिए प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल कौन सा है? तो वो है दोस्तों ताजमहल। ताजमहल उत्तर प्रदेश का ही नहीं बल्कि भारत का भी विदेशी पर्यटकों की दृष्टि से प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल है। अगला प्रश्न है, मैत्रेय परियोजना क्या है? तो दोस्तों मैत्रेय परियोजना जापान के सहयोग से चलाई जा रही एक परियोजना है, जिसके अंतर्गत बौद्ध परिपथों का निर्माण किया जाना है। बौद्ध परिपथ या बौद्ध सर्किट से मतलब ये है कि वे स्थान जिनका संबंध महात्मा बुद्ध के जीवन से है। तो जापान के सहयोग से बौद्ध परिपथों के निर्माण के लिए जो परियोजना चलाई जा रही है उसका नाम है मैत्रेय परियोजना।
अगला प्रश्न है, जैन धर्म के पांच तीर्थंकरों की जन्मभूमि कौन सी है? तो वो है अयोध्या। अयोध्या जैन धर्म के पांच तीर्थंकरों की जन्मभूमि है और जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर भगवान ऋषभ देव की जन्मस्थली भी अयोध्या है। अगला प्रश्न है, पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ कहाँ किया था? तो वो है अयोध्या में। शुंग वंश के शासक पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ अयोध्या में किए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, महाजनपद काल में उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिच्छत्र वर्तमान में कहाँ है? तो वर्तमान में अहिच्छत्र बरेली जनपद में स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता का पूर्वी प्रसार स्थल आलमगीरपुर कहाँ पर स्थित है दोस्तों? सिंधु सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता का पूर्वी स्थल आलमगीरपुर को माना जाता है। ये मेरठ में हिंडन नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है, कपिलवस्तु जिसे कि शाक्य गणराज्य की राजधानी कहा जाता था, ये वर्तमान में कहाँ पर स्थित है? तो वर्तमान में कपिलवस्तु की पहचान दोस्तों पिपराहवा नामक स्थान से हुई है, जो कि सिद्धार्थनगर जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है, बौद्ध और जैन दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौन सा है? बौद्ध और जैन दोनों ही धर्मों के मतावलंबियों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौशाम्बी में स्थित है। कौशाम्बी दोस्तों महाजनपद काल में वत्स महाजनपद की राजधानी थी। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध जैन तीर्थ प्रभास गिरि कहाँ स्थित है? तो ये कौशाम्बी में स्थित है। भक्त संत मलूक दास की जन्मस्थली कौन था? भक्त संत मलूक दास, मलूक दास का एक दोहा बहुत ही प्रचलित है, अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। तो वो थे संत ज्ञान मार्गी निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि थे संत मलूक दास। इनका जन्मस्थली कड़ा या कौशाम्बी था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर के नवरत्नों में से एक बीरबल का जन्मस्थान कौन सा है? तो बीरबल का जन्म कालपी में हुआ था। दोस्तों बीरबल का जो रियल नेम या वास्तविक नाम था वो महेश दास था। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर भगवान पार्श्वनाथ का जन्म कहाँ हुआ था? तो पार्श्वनाथ का जन्म काशी यानी वाराणसी में हुआ था। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ का जन्म। अगला प्रश्न है, जयचंद को मोहम्मद गोरी ने किस युद्ध में पराजित किया था? तो जयचंद को मोहम्मद गोरी ने दोस्तों ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर युद्ध में पराजित किया था। चंदावर जो कि कन्नौज और इटावा के मध्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, जौनपुर जिसे कि सिराजे हिंद कहा जाता था, जौनपुर की स्थापना किसने की थी? जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने अपने भाई मोहम्मद तुगलक उर्फ जौना खां के स्मृति में किया था। जौनपुर का संस्थापक फिरोज शाह तुगलक और जौनपुर को जो सल्तनत काल था उसमें सिराजे हिंद कहा जाता था।
अगला प्रश्न है, गुप्तकालीन मंदिर दशावतार मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये देवगढ़ ललितपुर में दशावतार मंदिर स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हर्षवर्धन प्रति पांचवें वर्ष महामोक्ष परिषद का आयोजन कहाँ करता था? तो हर्षवर्धन द्वारा प्रति पांचवें वर्ष बाद महामोक्ष परिषद का आयोजन प्रयागराज में किया जाता था। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, गुप्तों की धार्मिक सांस्कृतिक राजधानी कौन थी? गुप्तों की धार्मिक सांस्कृतिक राजधानी प्रयागराज थी। प्रसिद्ध इतिहासकार जियाउद्दीन बरनी का जन्म स्थान क्या रहा? तो दोस्तों बरन स्थान है बुलंदशहर जिले में, जो कि प्रसिद्ध इतिहासकार जियाउद्दीन बरनी का जन्म स्थान था। गुप्तकालीन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध भीतर गांव कहाँ स्थित है? भीतर गांव दोस्तों यहाँ पर ईंट निर्मित मंदिरों के अवशेष मिले हैं, तो ये रमाबाई नगर कानपुर देहात में स्थित है, गुप्तकालीन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध भीतर गांव। अगला प्रश्न है दोस्तों, गुप्तकालीन स्थल भीतरी कहाँ पर स्थित है? तो भीतरी गाजीपुर में स्थित है। सूफी संत निजामुद्दीन औलिया का जन्म स्थान कहाँ है? सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्म स्थान बदायूं में है। और सुल्तान बनने से पूर्व इल्तुतमिश कहाँ का इक्तादार था? तो दोस्तों सुल्तान बनने से पूर्व इल्तुतमिश बदायूं का इक्तादार था। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का आगाज कहाँ से हुआ था? तो ये है दोस्तों मेरठ से 10 मई अठारह सौ सत्तावन को भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का आगाज हुआ था, वो जगह थी मेरठ। अगला प्रश्न है, वाराणसी के निकट सारनाथ के अन्य नाम कौन से हैं? तो दोस्तों सारनाथ में भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, जिसे कि धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। सारनाथ, सारनाथ के अन्य नाम ऋषिपत्तनम और मृगदाव। सारनाथ के अन्य नाम हैं ऋषिपत्तनम और मृगदाव, जो कि वाराणसी के निकट है और यहाँ पर भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। धामेख स्तूप, धर्मराजिका स्तूप कहाँ पर स्थित हैं? तो दोस्तों धामेक स्तूप और धर्मराजिका स्तूप ये सारनाथ में स्थित हैं। बुद्ध ने स्त्रियों को संघ में प्रव्रज्या की अनुमति कहाँ पर दिया था? तो महात्मा बुद्ध ने स्त्रियों को संघ में प्रवेश की अनुमति संकिसा में दिया था। और भगवान बुद्ध ने सर्वाधिक 25 वर्षाकाल कहाँ पर व्यतीत किए थे? भगवान बुद्ध ने अपने सर्वाधिक 25 वर्षाकाल श्रावस्ती में व्यतीत किए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक मक्खलि गोसाल का जन्म कहाँ पर हुआ था? मक्खलि गोसाल का जन्मस्थल श्रावस्ती है। सूरसेन महाजनपद की राजधानी कौन थी? तो दोस्तों महाजनपद काल में जो सूरसेन महाजनपद था उसकी राजधानी मथुरा थी।
एक प्रश्न देखते हैं, कुषाणों के पूर्वी साम्राज्य की राजधानी जो कि मूर्ति कला एवं व्यापार का प्रमुख केंद्र था, कौन था? तो कुषाणों के शासनकाल में उनके पूर्वी साम्राज्य की राजधानी मथुरा थी, जो कि मूर्ति कला और व्यापार का प्रमुख केंद्र रहा है कुषाण काल में। अगला प्रश्न है, प्राचीन काल में ब्रह्मवर्त तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध स्थल जहां महर्षि वाल्मीकि का आश्रम है, वो कौन सा था? तो बिठूर है वो जगह दोस्तों। बिठूर कानपुर के निकट गंगा नदी के तट पर स्थित है, जिसे कि प्राचीन काल में ब्रह्मवर्त तीर्थ कहा जाता था और यहाँ पर महर्षि वाल्मीकि का आश्रम है। बेगम समरू द्वारा बनवाया गया विशाल चर्च कहाँ पर स्थित है? तो बेगम समरू ने एक विशाल चर्च का निर्माण सरधना मेरठ में कराया था। अगला प्रश्न है, पृथ्वी का सर्वोपरि तीर्थ किसे कहा जाता है? तो वो है चक्र तीर्थ नैमिषारण्य। चक्र तीर्थ नैमिषारण्य को पृथ्वी का सर्वोपरि तीर्थ कहा जाता है। जैनों की काशी किसे कहा जाता है दोस्तों? तो हस्तिनापुर को जैनों की काशी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध संत सैयद सालार और मसूद गाजी की दरगाह कहाँ पर स्थित है? सैयद सालार और मसूद गाजी की दरगाह बहराइच में स्थित है। और वह नगर जो नगर महोदय श्री के नाम से प्रसिद्ध था वो कौन सा है? तो ये है कन्नौज नगर। कन्नौज नगर जिसे कि इत्र नगरी भी कहा जाता है, ये दोस्तों हर्षवर्धन के समय में नगर महोदय श्री के उपनाम से प्रसिद्ध था। अगला प्रश्न है, आगरा की स्थापना किसने की थी? 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा की स्थापना की थी। मुगल काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन सा था दोस्तों? तो मुगल काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र आगरा था। प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार कहाँ स्थित है? देवा शरीफ बाराबंकी में प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, महाजनपद काल में पांचाल जनपद की राजधानी कंपिल किन महाभारत कालीन चरित्रों का जन्मस्थल रहा है? तो दोस्तों कंपिल, कंपिल ये द्रौपदी और द्रोणाचार्य का जन्मस्थल भी रहा है। अगला प्रश्न है, महाजनपद काल में मल्ल गणराज्य की राजधानी कौन सी थी? तो मल्ल गणराज्य था जिसकी राजधानी कुशीनगर थी और कुशीनगर भगवान बुद्ध का महानिर्वाण स्थल या परिनिर्वाण स्थल भी था। तो ये महाजनपद काल में कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी था। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में अवध की राजधानी फैजाबाद से लखनऊ लाई गई? नवाब आसफुद्दौला। नवाब आसफुद्दौला के शासनकाल में अवध की राजधानी या अवध प्रदेश की राजधानी फैजाबाद से लखनऊ स्थानांतरित की गई थी।
रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? तो भदैनी अस्सी के पास है, भदैनी अस्सी घाट के पास है वाराणसी में, वहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई का जन्म हुआ था। रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम मनु था। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रेम मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो प्रेम मंदिर वृंदावन में स्थित है, जिसका निर्माण कृपालु जी महाराज ने करवाया था। अगला प्रश्न है, लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ये गाजीपुर जनपद में स्थित है। क्रांति नगर के नाम से विख्यात नगर कौन सा है? तो ये है मेरठ। मेरठ को क्रांति नगर या रिवोल्यूशन सिटी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का आगाज मेरठ से ही हुआ था। अगला प्रश्न है, हींग और गुलाल नगरी के नाम से प्रसिद्ध नगर कौन है? हींग और गुलाल नगरी के नाम से प्रसिद्ध नगर हाथरस है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, चौरी चौरा किस जिले में स्थित है? तो चौरी चौरा गोरखपुर जिले में स्थित है। असहयोग आंदोलन के समय ये चौरी चौरा घटना प्रकाश में आई थी और ये जो स्थल है ये गोरखपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, विश्व का प्राचीनतम जीवंत शहर कौन सा है? तो काशी या वाराणसी विश्व का प्राचीनतम जीवंत शहर है। उदयन वासवदत्ता की कथा कहाँ से संबंधित है? तो ये कौशाम्बी से संबंधित है। प्रसिद्ध जेके मंदिर कहाँ पर स्थित है? कानपुर में। भारत माता मंदिर। दोस्तों, स्वतंत्रता आंदोलन के समय क्रांतिकारी गतिविधियों का प्रमुख केंद्र भारत माता मंदिर वाराणसी में स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध प्रतिष्ठानपुरी और ऋषभ देव की तपस्थली किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, झूसी जो कि प्रयागराज में स्थित है, इसका प्राचीन नाम प्रतिष्ठानपुरी था, जो कि भगवान ऋषभ देव की तपस्थली भी मानी जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन दिवस प्रतिवर्ष 14 फरवरी को मनाया जाता है और 14 फरवरी को उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन दिवस मनाने का प्रारंभ वर्ष 2016 से हुआ है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में इको टूरिज्म पॉलिसी कब प्रारंभ हुई? तो वर्ष 2014 में। मंदिरों और घाटों का नगर किसे कहा जाता है? वाराणसी को। चित्रित धूसर मृदभांड से संबंधित अतरंजी खेड़ा कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों, चित्रित धूसर मृदभांड से संबंधित अतरंजी खेड़ा एटा जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, स्वामी हरिदास कहाँ निवास करते थे? प्रसिद्ध संगीतकार या संगीतज्ञ स्वामी हरिदास निधिवन वृंदावन में निवास करते थे दोस्तों। अब आइए उत्तर प्रदेश के कला और संस्कृति के संबंध में महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। चूँकि कला और संस्कृति बहुत ही महत्वपूर्ण खंड है किसी भी परीक्षा के लिए, तो इससे जो संबंधित प्रश्न हैं आप उनको बहुत ध्यान से देखिएगा।
पहला है, प्रदेश के ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, कलात्मक विकास के संरक्षण, प्रदर्शन, संवर्धन और अध्ययन के लिए संस्कृति विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो प्रदेश, उत्तर प्रदेश के संस्कृति विभाग की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो ये लखनऊ में स्थित है उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी, जो कि वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में स्थापित किया गया था। राष्ट्रीय कथक संस्थान, दोस्तों कथक जो है वो प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है। कथक के उन्नयन, उसके विकास और उसके संरक्षण के लिए राष्ट्रीय कथक संस्थान की स्थापना लखनऊ में वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी के मध्य की गई थी। तो राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ में स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में स्थापत्य कला के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो ये मौर्यकालीन साक्ष्य जो हैं वो प्रदेश में स्थापत्य कला के प्राचीनतम साक्ष्य हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, मंदिर निर्माण कला का विकास कब हुआ था? तो मंदिर निर्माण कला का विकास गुप्त काल में हुआ था। और मुगल चित्रकला शैली की नींव कब पड़ी थी? बहुत ही महत्वपूर्ण है। मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल यद्यपि जहांगीर के काल को माना जाता है, लेकिन मुगल चित्रकला शैली की नींव मुगल सम्राट हुमायूं के समय में पड़ी थी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश कला एवं शिल्प महाविद्यालय कब स्थापित किया गया? उत्तर प्रदेश कला एवं शिल्प महाविद्यालय की स्थापना कब की गई? वर्ष 1911 में। अगला प्रश्न है, लखनऊ चित्रकला शैली के जनक कौन है? असित कुमार हलदार। तो असित कुमार हलदार लखनऊ चित्रकला शैली के जनक हैं। इन्हें वास और टेम्पा शैली के प्रारंभ करने का भी श्रेय दिया जाता है। अगला है प्रश्न दोस्तों, कुछ प्रमुख चित्र और उनके चित्रकारों के बारे में हम जानेंगे। तो बुद्ध का गृह त्याग जो चित्र है उसके चित्रकार हैं रणवीर सक्सेना। सत्यम शिवम सुंदरम के चित्रकार शिवनंदन नौटियाल। रामलीला जो चित्र है उसके चित्रकार भवानी चरण गिव हैं। चूँकि संगीत दोस्तों, भारतीय संगीत का आदि स्रोत सामवेद को माना जाता है, सामवेद को संगीत का आदि ग्रंथ माना जाता है, लेकिन संगीत के बाइबिल की संज्ञा किस ग्रंथ को दी जाती है? संगीत का बाइबिल, तो ये नाट्यशास्त्र जिसके रचयिता भरत मुनि हैं, इसे संगीत की बाइबिल की संज्ञा दी जाती है। तो संगीत का बाइबिल भरत मुनि का नाट्यशास्त्र। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्रुपद शैली में ईरानी शैली का मिश्रण करके ख्याल गायन का आविष्कार किसने किया? ख्याल गायन का आविष्कार अमीर खुसरो ने किया। तबला एवं सितार का आविष्कार किसने किया? तो इसका आविष्कार अमीर खुसरो ने ही किया। तबला और सितार के आविष्कार का श्रेय अमीर खुसरो को दिया जाता है।
दोस्तों, भारत का विशाल चित्रकला संग्रहालय भारत कला भवन कहाँ पर स्थित है? भारत कला भवन वाराणसी में स्थित है। इसकी स्थापना 1950 में की गई थी, जो कि भारत का बहुत ही बड़ा चित्रकला संग्रहालय है। अगला प्रश्न है, ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध किससे है? तो ठुमरी गायिका गिरिजा देवी बनारस घराने से संबंधित हैं। बिंदादीन, शंभू महाराज, लच्छू महाराज, बिरजू महाराज और अच्छन महाराज किससे संबंधित हैं? तो ये सभी जो हैं ये नर्तक हैं, ये कथक से संबंधित हैं। दोस्तों, अमीर खुसरो द्वारा प्रारंभ किए गए ख्याल गायन को शीर्ष पर पहुंचाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ख्याल गायन को शीर्ष पर पहुंचाने का श्रेय रामपुर घराने को दिया जाता है। उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो वो है कथक। कथक उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है, जिसके प्रमुख कलाकारों में बिंदादीन, शंभू महाराज, लच्छू महाराज, बिरजू महाराज और अच्छन महाराज शामिल हैं। अगला प्रश्न है, कथक नृत्य के प्रणेता या उन्नायक किसे माना जाता है? ठाकुर प्रसाद। ठाकुर प्रसाद को कथक नृत्य का प्रणेता या उन्नायक माना जाता है। कथक में ठुमरी गायन का समावेश किसने किया? तो पंडित बिंदादीन ने कथक में ठुमरी गायन का समावेश किया। अब आइए देखते हैं प्रमुख लोकगीत और उनसे संबंधित क्षेत्र। दोस्तों, कजरी, कजरी जो बरसात के समय में गाया जाता है, ये मिर्जापुर और वाराणसी का है, वाराणसी में प्रचलित है। बिरहा पूर्वांचल का लोकगीत है। सोहर ये अवध प्रदेश या पूर्वांचल में गाया जाता है, जो बालक के जन्म के समय ये लोकगीत गाया जाता है सोहर। आल्हा, आल्हा बुंदेलखंड में प्रचलित है। ईसुरी फाग बुंदेलखंड में और होरी, फाग और रसिया ब्रज क्षेत्र के प्रमुख लोकगीत हैं। अब आइए देखते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण प्रमुख लोक नृत्य, प्रमुख लोक नृत्य और उनसे संबंधित क्षेत्र। तो ख्याल नृत्य दोस्तों बुंदेलखंड का है। रास नृत्य, झूला नृत्य, मयूर नृत्य, चरकुला नृत्य ये ब्रज क्षेत्र के हैं। धुरिया, राई, दीप, देवी, कार्तिक नृत्य, सौरा और पाई डंडा नृत्य ये बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रचलित हैं। नटवरी, कठघोड़वा, धोबिया, कहरौआ और धीवर नृत्य पूर्वांचल में प्रचलित हैं। इसके अलावा जोगनी और कलाबाजी ये अवध क्षेत्र के प्रमुख लोक नृत्य हैं। कर्मा सोनभद्र और मिर्जापुर में तथा राहुला लोक नृत्य बुंदेलखंड में है। दो महत्वपूर्ण प्रश्न आपको फिर से बताना चाहूँगा, राहुला और चरकुला, याद रखिएगा बहुत ही कंफ्यूजिंग है। चरकुला लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का है, राहुला लोक नृत्य बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रचलित है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, आधुनिक शास्त्रीय हिंदी रंगमंच का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक शास्त्रीय हिंदी रंगमंच का जनक भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। प्रदेश के प्रमुख लोक नाट्य कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों प्रदेश के प्रमुख लोक नाट्य रामलीला, रासलीला और नौटंकी हैं। रामलीला मुख्य नगर, मुख्य रूप से रामनगर वाराणसी, प्रयागराज और अयोध्या में प्रचलित है। रासलीला का आयोजन ब्रज क्षेत्र में किया जाता है, जबकि नौटंकी, नौटंकी का प्रचलन मुख्य रूप से कानपुर और हाथरस में है। अगला प्रश्न है, राज्य में सर्वाधिक छियासी मेलों का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो राज्य में वार्षिक वर्ष भर में सर्वाधिक छियासी मेलों का आयोजन मथुरा जनपद में किया जाता है। प्रमुख मेले और उनके आयोजन स्थल देखते हैं। तो पहला है बटेश्वर मेला, जो कि पशु मेला है, ये आगरा में आयोजित किया जाता है। नौचंदी मेला मेरठ में, ददरी मेला पशु मेला है, बलिया में आयोजित किया जाता है। गढ़मुक्तेश्वर मेला हापुड़ में, हरिदास जयंती निधिवन वृंदावन में, देवा शरीफ का मेला बाराबंकी में, सैयद सालार मेला बहराइच में, गोला गोकर्णनाथ खीरी में, नक कटैया मेला वाराणसी में दोस्तों, और शाकंभरी देवी सहारनपुर में, गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर में, खिचड़ी मेला गोरखपुर में और चैत्र रामनवमी मेला अयोध्या में आयोजित किया जाता है। हिंदू मुस्लिम एकता का सुलह कुल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? हिंदू मुस्लिम एकता का सुलह कुल महोत्सव आगरा में आयोजित किया जाता है। त्रिवेणी महोत्सव प्रयागराज में, ताज महोत्सव आगरा में और कबीर महोत्सव दोस्तों मगहर, मगहर जो कि कबीर दास की निर्वाण स्थली है, वहाँ पर कबीर महोत्सव मनाया जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना कब हुई थी? उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना 1975 में हुई थी। राजकीय जैन संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो राजकीय जैन संग्रहालय मथुरा में स्थित है, जिसकी स्थापना 2003 में की गई थी। एक प्रश्न देखते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण, प्रदेश के तीन राजकीय बौद्ध संग्रहालय कहाँ हैं? तो प्रदेश के तीन राजकीय बौद्ध संग्रहालय गोरखपुर, कुशीनगर और पिपराहवा सिद्धार्थनगर में स्थित हैं। गोरखपुर, कुशीनगर और सिद्धार्थनगर में प्रदेश के तीन राजकीय बौद्ध संग्रहालय निर्मित किए गए हैं। अगला प्रश्न है, खड़ी बोली का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है, इसके अन्य नाम कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों खड़ी बोली का विकास जिस शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है, इसके अन्य नाम कौरवी, हिंदुस्तानी, नागरी और सरहिंदी हैं। अगला प्रश्न है, ब्रज क्षेत्र जिसके अंतर्गत मथुरा, अलीगढ़, हाथरस, कासगंज आदि का क्षेत्र आता है, इसमें प्रयुक्त ब्रज भाषा का विकास किससे हुआ है? तो दोस्तों ब्रज क्षेत्र में प्रचलित ब्रज भाषा का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से माना जाता है।
अगला प्रश्न है अवध क्षेत्र, जो कि फैजाबाद, गोंडा, बहराइच, सीतापुर, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली आदि में बोली जाने वाली अवध क्षेत्र की बोली जो अवधी है उसका विकास किससे हुआ है? तो दोस्तों, जिस प्रकार से ब्रज भाषा का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से माना जाता है, उसी प्रकार अवधी भाषा का विकास अर्धमागधी प्राकृत से हुआ है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में सर्वाधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली उपबोली कौन सी है? तो वो है भोजपुरी। भोजपुरी प्रदेश में सर्वाधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली उपबोली है। उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार की स्थापना कब की गई थी? तो उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में प्रयागराज में की गई थी। जैन और बौद्ध दोनों धर्मों का प्रसिद्ध तीर्थस्थल कौन सा है? तो ये है कौशाम्बी। और उत्तर मध्य सांस्कृतिक केंद्र कहाँ पर स्थित है? उत्तर मध्य सांस्कृतिक केंद्र प्रयागराज में स्थित है। राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय, राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय मेरठ में स्थित है। चूँकि मेरठ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ भी हुआ था और इसी उपलक्ष्य में मेरठ में राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय निर्मित किया गया है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में कुषाण एवं गुप्तकालीन संस्कृति का एकमात्र संग्रहालय कहाँ है? तो प्रदेश में कुषाण एवं गुप्तकालीन संस्कृति का एकमात्र संग्रहालय दोस्तों ये मथुरा में स्थित है। अगला प्रश्न, खड़ी बोली के विकास में प्रारंभिक महत्वपूर्ण योगदान देने वाले किसे माना जाता है? तो खड़ी बोली के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले जो सबसे महत्वपूर्ण हैं वो अमीर खुसरो हैं दोस्तों। तो खड़ी बोली के विकास में प्रारंभिक महत्वपूर्ण योगदान अमीर खुसरो का है। तो ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा उत्तर प्रदेश स्पेशल यानी यूपी स्पेशल से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें।